तो स्वागत है आप सब का आज हम ये देखेंगे कि किस कैसे करते हैं लड़कों का बहुत ही फेवरेट टॉपिक है तो चलिए शुरू करते हैं तो जब आप दोनों हंस रहे हैं उस समय अपनी बाहें उसकी कमर पर रख सकते हैं और कुछ शंचल या अच्छा सा कह सकते हैं जैसे तुम बहुत सुन्दर हो उसे सवारी के लिए पूछे या गुदगुदी करें अगर वो ऐसा पसंद करती है अच्छा तो यह कह रही है बीट पे बूटी का जो बूटी है उसके दो तिन इंच उपर कमर पे हाथ रख के उस लड़की के शकल की तारिफ करनी है और फिर गुदगुदी भी करनी है इससे वो लड़की आपको किस करने के लिए तैयार हो जाएगी अभी आप अपने आपको इस जगह पे रख के सोची आप एक लड़की के साथ है और आपका हाथ उस लड़की के बीट के बूटी के दो तिन इंच उपर कमर पे है आपका हाथ बहुत चाह रहा है कि एक दो इंच नीच नीचे जाए लेकिन वो नहीं जा रहा है क्यों? क्यो आप वो लड़की ये पीछे पीछे भाग के जाओगा और उसको बूला गया रहे मुझे पपी दे ना रहे पपी दे ना रहे उस वीडियो में देखा तो उस लड़की को किस मिला तू मुझे किस क्यों ने करी है ऐसा गलती से भी मत करना एक कसके पड़ेगा ना बिलकुल मत करना ऐसा इसलिए मैं बोलता हूँ ऐसे लोग को व्यूज मत दो मुझे दो मैं लड़की पटने का आपको सीधा दिखाता हूँ रास्त श्वासले आप आश्चर्य अचकित हो जाएंगे कि कितने सारे लोग सांस लेना भूजाते हैं जब वो ज्यादा किस नहीं कर चुक पहली बात तो यह कि इस ओरत की हिंदी बहुत खराब है और दूसरी बात यह कि मैं आपको एक कहानी सुनने वाला हूँ तो इंडिया में एक लड़के को कम से कम 15-16 साल या कभी कभी उससे भी ज्यादा रुखना पड़ता है अपने पहले किस के लिए और जब वो आपना प जालों पर और सिर्पे किस करेगा वो लड़का मौत को ही चुनेगा लेकिन वो पीछने हटेगा क्योंकि इतनी हसीन मौत श्रीफ नसीब वालों को मिलती है यह वीडियो वाली और सबको चूतिया बना रही इसलिए मैं सबको बोलता हूँ उनको व्यूस मत दो मुझे दो मै मैं आपको लड़की पठाने का सीधा दिखाता हूँ रास्ता मैंने जब अपना पहला किस किया था तब मैं और मेरी गल्फरेंट बात कर रहे थी एक दूसरे की आखों में आके डालकर फिर धिरे धिरे पता नहीं दोनों को क्या हुआ दोनों का चूतिया कड़िया जल्दी क्यों सुनाए दे रहा है जब भी किस करने का मन करें तब अपनी गल्फरेंट की मूड को परके हूँ हम क्यों परके मतलब जब लड़की का मूड हो तब करो जब लड़के का मूड हो तब परको वह ये भेद भाव क्यों सब सोचो जब भी लड़की का मूड होता है हम लड और लड़की आप भी मनाम मत करो आपका दिल तो हम लड़कों से भी बढ़ा होता है बार मुझे मालुम है सुनने को तोड़ा गलत लगा लेकिन अच्छा होता है, नारण होता है छोड़ो मेरा यह सब बातों को छोड़ो मेरा मतलब आप लड़किया बहुत अच्छी होती है तो प्लीज जब भी हमारा मूड हो आप प्लीज हमें भी समझे और आप अपना भी मूड बनाए कभी कभी हमको देखके प्लीज अच्छा तो इसकी हिसाब से जब आप किसी लड़की को किस कर रहे हो आपको एकदम आर्मी वालों जैसे साफधाम पोजिशन में हाथ पीछे करके खड़े रहे ना है और किस करना है साला चूतिया और इस चूतियों को मालम व्यूज कितना है पांच लाग वो पांच लाग अगर मुझे होते ना मैं उन सारे लोगों को लड़की पटाने का सीधा दिखाता रास्ता नामबर सिक्स किस करते वक्त आप चाहे तो उसके गले को दोनों हाथ से पकड़ सकते हैं ये तो सिधा खून करने की बात कर रहा है किसके नाम पे लड़की का गला दोनों हाथ से पकड़ सकते का क्या मतलब है और थोड़ी देर पहले बोल रहा था कि चूओ मत और अभी बोल रहा है कि लड़की का गला दोनों हाथ से पकड़ो मतलब छूओ तो ऐसे छूओ कि लड़की ही मर जए मतलब एक बंदा एक लड़की को पताने के लिए कम से कम 2-3 मेहना महनत करता है, रिसर्च करता है और जब उसको पहले किस करने का मौका मिलता है तब उसका गला दबा कि उस लड़की को मार दो और इस बंदे को ये सब सिखाने के पाँच लाग व्यूज है वाह मैं बता तो आपको किस कैसे करना है पहले आप अपनी गल्वेंट से दो तीन अच्छे बाते करो उसके बाद दो तीन नौटी बाते करो और फिर किस करना चालो कर दो कोई किसी को नहीं रोकेगा और किस करने से आज कल बिल्कुल मत रोकना अपने आपको क्योंकि आज कल तेरे चुम्मे में जवन प्राश है तो बस वीडियो को आज हम यहीं पे खतम करते हो सके तो आप हमें भी 5 लाग व्यूज देना शेर कर करके करके करकर के और जैसे की मैं हमेशा बोलता हूँ हम फेस्बूक में लेके अपना आ चुके है वो कमेंटेटर नाम है वहाँ पे लाइक और फोलो कीजिए और यूट्यूब को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना गूलिया चलो थेंक यू बाई